हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल अब पढ़ेगा इंडिया में। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे, जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल पे देख रखा होगा, bihar daroga पीटी परीक्षा 2023 के लिए जो Edu eGurukul online test के द्वारा एक बुक पब्लिश की गई है, जिसमें कि टोटल सोलह सेट जो है वो प्रोवाइड करवाए गए हैं। उसी बुक से आज हम लोग देखेंगे प्रैक्टिस सेट नंबर वन। इसका अगर आप लोगों को Pdf चाहिए तो Pdf के लिए वीडियो के दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक से जाकर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, या फिर टेलीग्राम में जाकर सर्च कर लीजिए अब पढ़ेगा इंडिया, वहाँ जो ग्रुप आएगा उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ इसका Pdf जो है वो प्रोवाइड करवा दिया गया है। साथ ही साथ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक मिशन bihar daroga WhatsApp group का लिंक दिया गया है, उस ग्रुप से भी जुड़ना ना भूलें, क्योंकि वहाँ जो है वो डेली बेस पर सेट का आयोजन जो है वो बिल्कुल निःशुल्क रूप से करवाया जाता है। यह जो सेट होगा वो थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड टाइप में होगा, क्योंकि एक पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ भी जो सेट है वो डेली रात को नौ बजे आप लोगों को इसी यूट्यूब चैनल के माध्यम से प्रोवाइड करवाया जाता है। तो चलिए अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो यह कह रहा है कि बौद्ध बौद्ध भिक्षुओं के लिए बनाई गई लोमस कृषि गुफा जो है वो किस राज्य में स्थित है? तो लोमस कृषि गुफा जो है वो किस राज्य में स्थित है? बिहार में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि बिहार में स्थित है। अशोक के शासनकाल की प्रमुख घटनाओं में से एक 250 ईसा पूर्व में राजधानी पाटलिपुत्र में बौद्ध संघ परिषद का आयोजन हुआ था। तो अशोक के शासनकाल में कौन सा हुआ था? आप लोगों ने पढ़ा होगा तृतीय जो पाटलिपुत्र में हुआ था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि तीसरी। पढ़े होंगे, पहला बौद्ध संगति का आयोजन राजगृह में हुआ था अजातशत्रु के शासनकाल में, दूसरा वैशाली में हुआ था कालाशोक के शासनकाल में, तीसरा पाटलिपुत्र में हुआ था अशोक के शासनकाल में, और चौथा कुंडलवन कश्मीर में हुआ था कनिष्क के शासनकाल में। चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में मगध की राजधानी कहाँ स्थानांतरित कर दी गई थी? तो चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में मगध की जो राजधानी है वो राजगीर के बाद पाटलिपुत्र में स्थापित कर दिया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पाटलिपुत्र में। चोल वंश के अंतर्गत किसानों की बस्तियों को किस नाम से जाना जाता था? चोल वंश आप लोग पढ़े होंगे, जिसकी स्थापना जो है वो विजयालय के द्वारा किया गया था और इसकी राजधानी जो है वो कहाँ है? तंजौर में स्थित थी। और इसके अंतर्गत किसानों की बस्तियों को किस नाम से जाना जाता था? ऊर के नाम से जाना जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। चंद्रगुप्त ने ब्लैंक के खिलाफ विद्रोह का नेतृत्व किया और उन्हें उखाड़ फेरा उखाड़ फेंका। तो आप लोग एक चीज पढ़े होंगे कि धनानंद को हराने में चाणक्य जो था वो चंद्रगुप्त मौर्य की मदद किया था। तो किसको उखाड़ फेंका था, किसके खिलाफ विद्रोह किया था? नंद के खिलाफ। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि नंद।
निम्नलिखित शासकों में से किसे भारत का नेपोलियन कहा जाता है? तो भारत का नेपोलियन किसको कहा जाता है? समुद्रगुप्त को कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त का एक दरबारी कवि था, वो उसका नाम था हरिसेन, और उसी के द्वारा पराग प्रशस्ति लिखा गया जो था उससे ज्ञात होता है कि उसकी महान सैन्य विजय के कारण जो ए बी स्मिथ हैं वो उसे भारत के नेपोलियन कहते हैं और उसे सौ लड़ाइयों के नायक के रूप में भी वर्णित करते हैं। नेक्स्ट है कि मोहम्मद गोरी का पहला आक्रमण जो हुआ था कब हुआ था? जब उसने मुल्तान पर हमला किया था। तो आप लोग पढ़े होंगे कि पहला आक्रमण जो है वो उसका ग्यारह सौ पचहत्तर में हुआ था मुल्तान के विरुद्ध, और अगर पूछ दे कि दूसरा कहाँ हुआ था तो दूसरा हुआ था ग्यारह सौ अठहत्तर में पाटन गुजरात पर। तो यहाँ आपसे पहला पूछ रहा है तो आपका आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी ग्यारह सौ पचहत्तर एडी। गुजरात के सोमनाथ मंदिर पर किसने आक्रमण किया था? तो गुजरात के सोमनाथ मंदिर पर किसने आक्रमण किया था? यही गजनी का महमूद ही आक्रमण किया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है कि बाबर के संस्मरण या बाबरनामा जिसे तुजुके बाबरी के नाम से भी जाना जाता है किसके द्वारा लिखा गया था? तो यह जो है वो बाबर ही खुद के द्वारा लिखा था। बाबर जो है वो अपनी आत्मकथा बाबरनामा तुर्की में लिखा था, फिर उसका अनुवाद जो है वो फारसी में अब्दुल रहीम खान खाना के द्वारा किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी बाबर के द्वारा। बाबर का जो टेन्योर है वो है पंद्रह सौ छब्बीस से लेकर पंद्रह सौ तीस तक। बाबर जो था वो अपनी उदारता के लिए इसको कलंदर की उपाधि भी दी गई थी और इसने जो है वो पंद्रह सौ सात में बादशाह की उपाधि भी धारण किया था। दिल्ली की मोती मस्जिद किस मुगल शासक ने बनाई थी? तो दिल्ली का मोती मस्जिद का निर्माण जो है वो औरंगजेब की जो दूसरी पत्नी थी जिसका नाम था नवाब बाई, उसके लिए दिल्ली में जो लाल किला परिसर है उसी में मोती मस्जिद का निर्माण करवाया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि औरंगजेब। औरंगजेब जो था वो एक बीबी के मकबरा का भी निर्माण करवाया था। कब? 1679 में। और कहाँ करवाया था? तो औरंगाबाद महाराष्ट्र में करवाया था। 1679 में ही औरंगजेब जो था वो जजिया कर को पुनः लागू कर दिया था। औरंगजेब जो था वो सुन्नी धर्म को मानता था और इसको जिंदा पीर कहा जाता है। ब्लैंक में ब्रिटिश अधिकारियों पर हमला करने के कारण अठारह सौ सत्तावन में मंगल पांडे को फांसी दे दी गई थी। तो मंगल पांडे को कहाँ फांसी दी गई थी? बैरकपुर में फांसी दिया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी बैरकपुर में। और कब फांसी दी गई थी? वो डेट था आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को। एक चीज़ याद रखिएगा मंगल पांडे से कि मंगल पांडे का जो संबंध था वो चौंतीसवां बंगाल नेटिव इन्फेंट्री से था।
सत्रह सौ तिरानवे में जब अस्थायी बंदोबस्त लागू किया गया था तब बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था? सत्रह सौ तिरानवे में कौन था? आप लोग पढ़े होंगे लॉर्ड कॉर्नवालिस। लॉर्ड कॉर्नवालिस का जो टेन्योर था वो सत्रह सौ छियासी से लेकर सत्रह सौ तिरानवे तक था और फिर वो बीच में एक बार अठारह सौ पाँच में आता है। तो सत्रह सौ तिरानवे में किसका था? लॉर्ड कॉर्नवालिस का। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि लॉर्ड कॉर्नवालिस। अस्थायी बंदोबस्त व्यवस्था से ध्यान रखिएगा, इस व्यवस्था में जमींदारों को भू राजस्व का लगभग नब्बे प्रतिशत भाग जो होता था वो कंपनी को देना होता था और दस प्रतिशत भाग जो है वो अपने पास रखना होता है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि अस्थायी बंदोबस्त की योजना किसने बनाई थी? तो अस्थायी बंदोबस्त की योजना जो है वो जॉन शोर के द्वारा बनाया गया था। नेक्स्ट है कि वह अधिनियम जिससे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से भारत में ब्रिटिश क्राउन को सत्ता हस्तांतरित किया था, तो वो अधिनियम था भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अंठावन। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अंठावन से ध्यान रखिएगा। इसी अधिनियम के तहत गवर्नर जनरल का नाम बदलकर वायसराय कर दिया गया। भारत में मंत्री परिषद की व्यवस्था की गई, पंद्रह सदस्यों की एक भारत परिषद का भी सृजन किया गया और साथ ही साथ मुगल सम्राट के पद को समाप्त कर दिया गया था। ब्रिटिश सरकार ने किस वर्ष में भारत में मार्लो मिंटो सुधार की घोषणा की थी? मार्लो मिंटो सुधार को क्या उन्नीस सौ नौ का जो अधिनियम था उसको मार्लो मिंटो सुधार के नाम से जाना जाता है, जिसमें कि मुसलमानों के लिए एक अलग निर्वाचन मंडल की शुरुआत की गई थी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि उन्नीस सौ नौ। लॉर्ड कर्जन का संबंध निम्न में से किस घटना से है यह पूछ रहा है। बंगाल का विभाजन, हाँ बिल्कुल ये लॉर्ड कर्जन से ही संबंधित है। आप लोग पढ़े होंगे कि लॉर्ड कर्जन ही जो था वो 20 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन के निर्णय की घोषणा करता है। कहीं कहीं आपको 19 जुलाई भी मिल सकता है। तो 20 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन के निर्णय की घोषणा लॉर्ड कर्जन के ही द्वारा किया गया था, जो कि 16 अक्टूबर 1905 को प्रभावी हो गया था। 1917 में महात्मा गांधी ने गुजरात के खेड़ा जिले में सत्याग्रह का समर्थन किया था। ये मेरे हिसाब से 1917 नहीं बल्कि यहाँ 1918 होना चाहिए था। 1918 में इस इन्होंने किसान जो फसल खराब होने और प्लेग की महामारी से प्रभावित थे उनका समर्थन किया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। आप लोग एक चीज़ पढ़े होंगे महात्मा गांधी से, 1916 में इन्होंने अहमदाबाद में अहमदाबाद के करीब साबरमती आश्रम की स्थापना किए थे। 1917 में इनका चंपारण सत्याग्रह हुआ था और 1918 में अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन की स्थापना किए थे और गुजरात के खेड़ा जिले में कर नहीं आंदोलन चलाया था।
सी राजगोपालाचारी निम्नलिखित में से किस राज्य में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किए थे? तो सी राजगोपालाचारी की अगर बात कीजिएगा तो यह जो है वो किस राज्य में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किए थे? तमिलनाडु राज्य में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि तमिलनाडु। नेक्स्ट है कि मित्र मेला एक क्रांतिकारी संगठन था जिसकी स्थापना वीर सावरकर के द्वारा कब की गई थी? तो मित्र मेला की स्थापना हुई है अठारह सौ निन्यानवे में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए यानी अठारह सौ निन्यानवे में। निम्नलिखित में से कौन जो है वो काकोरी ट्रेन डकैती मामले में आरोपी नहीं था? भगत सिंह, हाँ तो भगत सिंह ही नहीं थे, रामप्रसाद बिस्मिल थे, रोशन सिंह थे, राजेंद्र नाथ लहरी थे। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि भगत सिंह। काकोरी ट्रेन डकैती मामला जो हुआ था वो 9 अगस्त 1925 को हुआ था। लखनऊ के पास एक गांव था काकोरी। एक चीज अभी रिसेंटली ध्यान रखिएगा, उत्तर प्रदेश सरकार जो है वो काकोरी कांड का नाम बदलकर काकोरी ट्रेन एक्शन कर दिया है। अखिल भारतीय किसान कांग्रेस के प्रथम महासचिव कौन थे? तो यह थे एनजी रंगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि एनजी रंगा। संविधान सभा ने भारत के संविधान को कब स्वीकार किया था? तो संविधान सभा जो है वो भारत के संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को स्वीकार करता है और फिर 26 जनवरी 1950 को वो प्रभावी हो जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए 26 नवंबर 1949। संविधान सभा से और भी कुछ चीज़ें ध्यान रखिएगा। संविधान सभा जो है वो 22 जुलाई 1947 को राष्ट्रीय ध्वज को अपनाता है और 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रगान को अपनाता है। किसी राज्य के राज्यपाल के रूप में नियुक्ति के लिए भारत के संविधान द्वारा निर्धारित न्यूनतम आयु क्या है? तो राज्य के राज्यपाल बनने के लिए जो न्यूनतम आयु चाहिए वो चाहिए 35 वर्ष। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि 35 साल। एक अनुच्छेद याद रखिएगा राज्यपाल से संबंधित, अनुच्छेद एक सौ तिरपन यह कहता है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा। भारतीय संविधान में न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति और न्यायपालिका की स्वतंत्रता का प्रावधान जो है वो किस देश से लिया गया है? तो न्यायिक पुनरावलोकन लिया गया है संयुक्त राज्य अमेरिका से। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी संयुक्त राज्य अमेरिका। अमेरिका से और भी चीज़ें ध्यान रखिएगा, जैसे प्रस्तावना हो गया, मौलिक अधिकार, निर्वाचित राष्ट्रपति और उस पर महाभियोग, उपराष्ट्रपति, वित्तीय आपातकाल, यह सब जो है वो अमेरिका के संविधान से ही लिया गया है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस वर्ष में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने संविधान सभा की मांग की थी? तो संविधान सभा की मांग सबसे पहले भारत में कम्युनिस्ट आंदोलन के जो एम एन रॉय थे उनके द्वारा संविधान सभा में एक विचार प्रस्तावित किया गया था और फिर 1935 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की आधिकारिक मांग बन गई थी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा 1935।
आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों के साथ एक चीज़ और शेयर करना चाह रहा हूँ। अब पढ़ेगा इंडिया टीम के द्वारा एक पेड टेस्ट सीरीज का आयोजन करवाया जा रहा है, जिसका कि शेड्यूल आप लोगों को देखने के लिए मिल रहा होगा। यह सेट जो है वो पंद्रह तारीख से स्टार्ट है, फिर एक एक दिन के गैप पे सत्रह, उन्नीस, इक्कीस ऐसे फॉर्मेट में आप लोगों को टेस्ट सीरीज प्रोवाइड करवाया जाएगा। टेस्ट सीरीज का आयोजन जो है वो हिंदी माध्यम में व्हाट्सएप ग्रुप में करवाया जाएगा और फिर आपको संपूर्ण व्याख्या के साथ रिवीजन के लिए उत्तर मार्क किया हुआ Pdf भी जो है वो उपलब्ध करवाया जाएगा। इस टेस्ट का सबसे बेनिफिट ये होगा कि इसमें जो क्वेश्चंस होंगे वो फुली एग्जाम पे बेस्ड होंगे और एग्जाम के बदलते पैटर्न के अनुसार होंगे। इससे जुड़ने के लिए आपको ये दिए गए number nine one two two six six one four eight zero पे नाइन्टी नाइन रुपीज़ पेमेंट करके आपको nine four seven two zero nine two eight zero nine पे इसका स्क्रीनशॉट भेज देना है, फिर आपको ग्रुप में है ऐड कर दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है भारतीय संविधान का निम्न में से कौन सा अनुच्छेद जो है वो समान नागरिक संहिता से संबंधित है? Universe universal civil code, unique civil code जो है समान नागरिक संहिता, उससे संबंधित जो अनुच्छेद है वो है अनुच्छेद चौवालीस। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि अनुच्छेद चौवालीस। भारत में भारतीय संविधान का निम्न में से कौन सा अनुच्छेद जो है वो एक नए राज्य की गठन की व्यवस्था करता है? तो यह करता है अनुच्छेद तीन। अनुच्छेद तीन में ही नए राज्यों के गठन और मौजूदा राज्य के क्षेत्रों, सीमाओं या नामों के परिवर्तन का प्रावधान किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी यानी अनुच्छेद तीन। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा विषय जो है वो भारतीय संविधान की ग्यारहवीं सूची के अंतर्गत आता है? तो भारतीय संविधान की ग्यारहवीं सूची के अंतर्गत आप लोग पढ़े होंगे कि भारतीय संविधान में जो ग्यारहवीं अनुसूची है वो तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के द्वारा जोड़ा गया था, जिसमें कि टोटल उनतीस विषय हैं, जैसे कि स्वास्थ्य हो गया, स्वच्छता हो गया, ग्रामीण विद्युतीकरण है, पशुपालन है, डेयरी है, चारा है, मत्स्य पालन है, ऐसे करके टोटल उनतीस विषय जो है वो इसमें दिए गए हैं। तो उसमें एक स्वास्थ्य और स्वच्छता भी है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। एक सौ चौबीसवां संविधान संशोधन विधेयक 2019 का संबंध किससे है? तो जो हम लोग ई डब्ल्यू एस होता है बनवाते हैं, ई डब्ल्यू एस का मतलब होता है इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन। इसी के लिए लोकसभा में समान वर्ग के जो आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग हैं उनको नौकरियों और शैक्षणिक संस्थानों में जो 10% आरक्षण प्रदान करने के लिए यह एक सौ चौबीसवां संविधान संशोधन विधेयक 2019 जो है वो पारित किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि आर्थिक सर्वेक्षण, सॉरी आर्थिक आरक्षण। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन जो है वो मौलिक अधिकारों से संबंधित नहीं है? तो मौलिक अधिकारों से संबंधित कौन नहीं है? संपत्ति का अधिकार नहीं है, क्योंकि आप लोग पढ़े होंगे चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर, इसके द्वारा जो तत्कालीन जनता पार्टी की सरकार थी वो संपत्ति के अधिकार को हटाकर मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दिया था।
नेक्स्ट है कि अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना किस समिति की सिफारिश पर की गई है? तो अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना 1990 में सरकारिया आयोग की सिफारिश पर किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, सरकारिया आयोग। और यह जो अंतर्राज्यीय परिषद है ये राष्ट्रपति के आदेश द्वारा स्थापित एक गैर अस्थायी संवैधानिक निकाय है। राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित सभी विवादों एवं शंकाओं की जांच करने एवं निर्णय लेने की शक्ति किसमें निहित है? तो यह सब जो है वो सर्वोच्च न्यायालय में निहित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सर्वोच्च न्यायालय में निहित है। अध्यादेश की घोषणा करने की शक्ति निम्न में से किसके पास है? तो अध्यादेश राष्ट्रपति जारी कर सकते हैं। कब जारी कर सकते हैं? जब संसद का कोई सदन सत्र में नहीं हो। और यह अध्यादेश की अधिकतम वैधता जो होगी वो छः महीने और छः सप्ताह होती है। और किस अनुच्छेद के तहत जारी करते हैं? अनुच्छेद 123 के तहत। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि राष्ट्रपति। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन कभी भारत के उपराष्ट्रपति नहीं रहे हैं? तो गुलजारी लाल नंदा, हाँ यही कभी उपराष्ट्रपति नहीं रहे हैं। गुलजारी लाल नंदा जो है वो भले ही 1964 में जवाहरलाल नेहरू के बाद और 1966 में लाल बहादुर शास्त्री के मृत्यु के बाद दो बार अंतरिम प्रधानमंत्री के रूप में कार्य किए हैं, लेकिन कभी भारत के उपराष्ट्रपति नहीं बने हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A, Gulzarilal Nanda. Panchayat गठित करने का चुनाव, पंचायत गठित करने का जो चुनाव है उसके विघटन की तिथि से अवधि समाप्त होने से पहले पूर्ण हो जाना चाहिए। तो एक आप लोग पढ़े होंगे अनुच्छेद 243 ई का 3, इसमें यह कहता है कि पंचायत के गठन के लिए चुनाव उसके विघटन की तारीख से छः महीने की अवधि के समाप्ति से पहले पूरा हो जाना चाहिए। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि छः माह। निम्न में से किस केंद्र शासित प्रदेश को अंशतः राज्य का दर्जा प्राप्त है? तो अंशतः राज्य का दर्जा प्राप्त है एक किसको? एक है दिल्ली को और एक है पुडुचेरी को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। निम्न में से कौन सबसे बड़ा ज्ञात नक्षत्र है? तो सबसे बड़ा ज्ञात नक्षत्र है हाइड्रा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है कि कौन सा ग्रह जो है वो सल्फ्यूरिक अम्ल की सफेद और पीले बादलों की मोटी परत से बना है? तो यह बना है शुक्र ग्रह। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, शुक्र यानी कि वेनस। शुक्र से याद रखिएगा यह पृथ्वी का सबसे निकटतम, सबसे चमकीला और सबसे गर्म ग्रह है। इसको पृथ्वी की भगनी ग्रह के नाम से, सांझ का तारा या भोर के तारा के नाम से भी जाना जाता है।
उत्तरी गोलार्ध में ग्रीष्मकालीन अयनांत किस दिन होता है? तो यह जो है वो किस दिन होता है? यह होता है 21 जून को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी यानी 21 जून को। कर्क रेखा निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है? कर्क रेखा जो है वो टोटल आठ राज्यों से होकर गुजरती है। वो आठ राज्य हैं गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। तो यहाँ किससे होकर नहीं गुजरती है? यहाँ आंध्र प्रदेश से होकर नहीं गुजरती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि आंध्र प्रदेश। निम्नलिखित में से कौन सा जल निकाय पाक जलडमरू मध्य के सर्वाधिक समीप है? तो वो है मन्नार की खाड़ी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि मन्नार की खाड़ी। निम्न में से कौन पाकिस्तान की सबसे लंबी नदी है जो मानसरोवर झील से निकलती है? तो मानसरोवर झील से कौन निकलती है? सिंधु नदी निकलती है, जिसको कि पाकिस्तान की जीवन रेखा भी कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि सिंधु नदी। सिंधु नदी की कुछ सहायक नदियों के नाम भी याद रखिएगा, जो सतलज, चिनाब, रावी, ब्यास, झेलम, ये सब जो है वो क्या है? सिंधु नदी की सहायक नदियां हैं। मूसी तथा भीम किस नदी की सहायक नदियां हैं? तो मूसी और भीम जो है, मूसी हो गया, भीम, बीना, कोयना, पंचगंगा, दूधगंगा, घाट प्रभा, तुंगभद्रा, मालप्रभा, ये सब जो है वो कृष्णा नदी की सहायक नदियां हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, कृष्णा नदी की सहायक नदियां हैं, जिसका उद्गम जो है वो महाबलेश्वर के समीप पश्चिमी घाट से होता है। निम्न में से कौन भारत का तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है? तो भारत का तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान कौन है? कोईबुल लामजो राष्ट्रीय उद्यान, जो कि मणिपुर राज्य में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन सा जलप्रपात जो है वो शरावती नदी के द्वारा बनाया गया है और भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है? तो भारत का जो सबसे ऊंचा जलप्रपात है वो है जोग जलप्रपात। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी यानी कि जोग जलप्रपात। निम्न में से कौन सी झील जो है वो भारत की सबसे बड़ी मानव निर्मित झील है? तो भारत की सबसे बड़ी मानव निर्मित जो झील है वो उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले में स्थित है, जिसका नाम है गोविंद पल्लभ बल्लभ पंत सागर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। और इस झील का निर्माण जो है वो रिहंद बांध के जलाशय के द्वारा किया गया है। अच्छा, अगर आपसे पूछ दिया जाए कि दूसरी सबसे बड़ी मानव निर्मित झील कौन है, तो वो है ढेबर झील, जिसको कि जयसमंद झील के नाम से भी जानते हैं। तो यह जो है वो दूसरी सबसे बड़ी है।
निम्नलिखित में से कौन अलकनंदा और मंदाकिनी का संगम है? अलकनंदा और मंदाकिनी का संगम कौन है? रुद्रप्रयाग है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी रुद्रप्रयाग। याद रखिएगा विष्णु प्रयाग धौली और विष्णु गंगा का संगम है, रुद्रप्रयाग अलकनंदा और मंदाकिनी का संगम है, फिर उसके बाद देवप्रयाग है अलकनंदा और भागीरथी का संगम है, और फिर उसके बाद कर्णप्रयाग है जो अलकनंदा और पिंडार का संगम है। प्रसिद्ध सांस्कृतिक स्थल रानी का बाव किस नदी के तट पर स्थित है? तो रानी का बाव गुजरात के पाटन शहर में स्थित एक बावड़ी है जो कि सरस्वती नदी के तट पर स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। आप लोगों को कमेंट करके बताना है रानी का बाव जो है वो कितने रुपए के नोट के पीछे मुद्रित है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ क्वेश्चन, आप लोगों को कमेंट करके बताना है कि रानी की बाव जो है वो कितने रुपए के नोट पे प्रिंट है। आगे है निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरब सागर में नहीं मिलती है, यह पूछ रहा है। देखिए नर्मदा, ताप्ती, सिंधु ये सब तो अरब सागर में मिलती है, लेकिन गोदावरी जो है वो अरब सागर में नहीं बंगाल की खाड़ी में मिलती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि गोदावरी। गोदावरी नदी जो है वो नासिक महाराष्ट्र के त्र्यंबक गांव की एक पहाड़ी से निकलती है और यह जो है वो प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी और सबसे लंबी नदी है। कौन सी जल संधि जो है वो भूमध्य सागर को अटलांटिक महासागर से जोड़ती है? तो भूमध्य सागर को अटलांटिक महासागर महासागर से जोड़ती है जिब्राल्टर जल डमरू मध्य। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि जिब्राल्टर जल संधि। कठोर मिट्टी पर एक मृत कीट के शरीर के अंग की छाप एक किसका एक उदाहरण है? तो यह जो है वो जीवाश्म का एक उदाहरण है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी यानी जीवाश्म का एक उदाहरण है। नेक्स्ट है कि लॉरेंज बर्क क्या दर्शाता है? तो लॉरेंज बर्क जो है वो क्या दर्शाता है? आय वितरण को दर्शाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि आय वितरण को। पूंजीगत व्यय में पर्याप्त वृद्धि या राजस्व घाटा की वजह क्या बनता है? तो यह बनता है राजकोषीय घाटा। तो इस क्वेश्चन का का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी राजकोषीय घाटा। अभी कितना है राजकोषीय घाटा? अभी है जीडीपी का 5.9 प्रतिशत, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है कि किसी अर्थव्यवस्था में सामान्य कीमत स्तर में निरंतर वृद्धि को क्या कहा जाता है? तो किसी भी अर्थव्यवस्था में जब सामान्य कीमत स्तर में निरंतर वृद्धि होता जाएगा तो उसको मुद्रास्फीति कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी।
निम्न में से कौन सा अप्रत्यक्ष कर केंद्र सरकार के द्वारा वसूला जाता है? तो यह वसूला जाता है कौन सा कर? सेवा कर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, सेवा कर। बाद बाकी विलासिता कर, लॉटरी पर कर, क्रय कर, ये सब जो है वो राज्य सरकार के द्वारा वसूला जाता है। जीएसटी परिषद की अध्यक्षता कौन करते हैं? तो जो भारत के तत्कालीन वित्त मंत्री होते हैं वो जीएसटी परिषद की अध्यक्षता करते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि केंद्रीय वित्त मंत्री। नेक्स्ट है कि टिंडल प्रभाव किस कारण से होता है? देखिए टिंडल प्रभाव होता क्या है, जब प्रकाश की जो किरणें होती हैं वो सूक्ष्म कणों से टकराती हैं तो टकराकर बिखर जाती है। मतलब कहने का मतलब है कि जब प्रकाश किसी कोलाइडी माध्यम से होकर गुजरता है तो प्रकाश का प्रकीर्णन होता है और प्रकाश का मार्ग जो है वो दिखाई देने लगता है। इसी को क्या कहा जाता है? टिंडल प्रभाव कहा जाता है। तो यह जो है वो प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, प्रकाश का प्रकीर्णन। नेक्स्ट है कि फिल्मोनोलॉजी किसका अध्ययन है? तो यह जो है वो किसका अध्ययन है? आकाशीय बिजली का अध्ययन है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है कि किस घटना के कारण साफ आकाश का रंग नीला होता है? तो साफ आकाश का रंग नीला होता है प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, प्रकाश का प्रकीर्णन। निम्न में से कौन सा समीकरण जो है वो भौतिकी में दाब को दर्शाता है? दाब क्या होता है? दाब को प्रति इकाई क्षेत्रफल पर लगने वाला बल के रूप में परिभाषित किया जाता है, मतलब बल अपॉन में क्षेत्र। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है कि धातुओं के माध्यम से विद्युत चालकता को इलेक्ट्रॉनिक चालकता कहा जाता है और यह क्या है? तो यह जो है वो तापमान में वृद्धि के साथ घटता है। हाँ तो यही सही है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। प्रकाश के वर्णक्रम की व्याख्या सबसे पहले किसने किया था? तो प्रकाश के वर्णक्रम की व्याख्या जो है वो सबसे पहले न्यूटन के द्वारा किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि आइजैक न्यूटन। पोटेशियम परमैंगनेट के एक अणु में कितने ऑक्सीजन परमाणु होते हैं? तो पोटेशियम परमैंगनेट का फॉर्मूला क्या होता है? के एम एन ओ फोर। तो एक अणु में कितने ऑक्सीजन के परमाणु हो गए? चार। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि चार। नेक्स्ट है कि डोलोमाइट जो है वो किसका अयस्क है? तो डोलोमाइट किसका अयस्क है? मैग्नीशियम का अयस्क है, M G C O three C A C O three. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि मैग्नीशियम।
निम्नलिखित में से किस तत्व में सबसे कम विद्युत ऋणात्मकता होती है? तो सबसे कम विद्युत ऋणात्मकता जो होगी वो किस में होगी? फ्रांसियम में होगी। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखिएगा, एक है द एलन स्केल, उसके अनुसार सबसे कम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होता है वो सीजियम में होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है कि ग्राफीन है, तो ग्राफीन क्या है? कार्बन का एक अपरूफ है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है कि कोयले का जलना एक अभिक्रिया है, तो कोयले का जलना क्या है? एक संयोजन अभिक्रिया है। संयोजन अभिक्रिया किसको कहा जाता है? एक ऐसी अभिक्रिया जहां दो या दो से अधिक तत्व या यौगिक मिलकर एक एकल यौगिक बनाते हैं, उसको संयोजन अभिक्रिया कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि संयोजन अभिक्रिया। आगे है कि निम्नलिखित में से कौन सा जीव जो है वो शरीर के बाहर की खाद्य सामग्री को तोड़ता है और फिर उसे अवशोषित करता है? तो यह कौन करता है? खमीर, जिसको कि कहा जाता है ईस्ट। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C. Next question है क्वेश्चन नंबर 68, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में निम्नलिखित में से कौन सी गैस निकलती है? तो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया से हमें क्या मिलता है? ऑक्सीजन मिलता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ऑक्सीजन। आगे है कि निम्न में से कौन सा रोग जो है वो विषाणु का कारण होता है? देखिए कुष्ठ रोग हो गया, मलेरिया हो गया, टिटनेस हो गया, ये सब जो है वो बैक्टीरिया यानी जीवाणु के कारण होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। आगे है कि निम्नलिखित में से किसकी कमी के कारण पेलाग्रा रोग होता है? तो पेलाग्रा रोग जो होता है वो किसकी कमी के कारण होता है? नियासिन की कमी, जिसको हम लोग विटामिन बी थ्री कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि नियासिन। आगे है कि निम्नलिखित में से कौन सा महिलाओं में प्राथमिक यौन अंग है? तो महिलाओं का प्राथमिक यौन अंग कौन है? अंडाशय है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B. Next question है क्वेश्चन नंबर 72 कि पुष्प का कौन सा भाग जो है वो स्त्री केसर के शीर्ष पर, स्त्री केसर यानी पिस्टिल के शीर्ष पर चिपचिपी सतह है और यह पराग को फंसाकर रखता है। तो यह क्या है? यह है वृत्तिकार। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है कि कोशिका का केंद्रक एक जेली जैसे पदार्थ से घिरा हुआ होता है, उसको क्या कहा जाता है? तो उसको क्या कहा जाता है? साइटोप्लाज्म कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि साइटोप्लाज्म। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सी गैस रक्त की ऑक्सीजन ले जाने की क्षमता को कम कर देता है? तो कार्बन मोनोऑक्साइड जो होता है वो रक्त की ऑक्सीजन ले जाने की क्षमता को कम कर देता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि कार्बन मोनोऑक्साइड।
नेक्स्ट है कि जीभ के पीछे स्वर यंत्र या वॉइस बॉक्स के शीर्ष पर स्थित उपस्थिति के पत्ती के आकार के प्रालंब को क्या कहा जाता है? तो इसको क्या कहा जाता है? एपिग्लॉटिक्स कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है कि मटकी किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? तो मटकी जो है वो मध्य प्रदेश का प्रसिद्ध लोक नृत्य है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है कि जैमिंग शब्द जो है वो निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो जैमिंग शब्द जो है वो लॉन टेनिस से संबंधित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number C lawn tennis. Next है कि द ओरिजिन ऑफ स्पेसिस किसके द्वारा लिखी गई है? तो द ओरिजिन ऑफ स्पेसिस पुस्तक जो है वो चार्ल्स डार्विन के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है option number A Charles Darwin. Next है रुक्मणी देवी अरुंडेल निम्नलिखित में से किस नृत्य शैली से संबंधित हैं? तो ये भारतनाट्यम से संबंधित हैं और इन्होंने चेन्नई में कला क्षेत्र फाउंडेशन की भी स्थापना की थी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि भरतनाट्यम। भारत में हर साल निम्नलिखित में से किस तारीख को सुशासन दिवस मनाया जाता है? तो सुशासन दिवस जो है वो पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती पर कब मनाया जाता है? 25 दिसंबर को मनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी 25 दिसंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि हाल ही में 24वां शीतकालीन ओलंपिक 2022 का पहला गोल्ड जो है वो किस खिलाड़ी ने अपने नाम किया है? तो पहला गोल्ड किस खिलाड़ी ने अपने नाम किया है? थेरेसी जोहांग के द्वारा अपने नाम किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है कि हाल ही में अमेरिका ने किस देश को अपने प्रमुख गैर नाटो सहयोगी के रूप में घोषित किया है? तो अमेरिका जो है वो कतर को किया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि कतर। नेक्स्ट है कि हाल ही में हुई घोषणा के मुताबिक किस शहर में भारत का पहला भूवैज्ञानिक उद्यान यानी जूलॉजिकल पार्क बनेगा? तो यह बनेगा जबलपुर में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि जबलपुर। हाल ही में दक्षिण मोबुआंग किस राज्य का पहला ओडीएफ यानी ओपन डिफेक्शन फ्री प्लस गांव बन गया है? तो यह जो है वो किस राज्य का पहला ओडीएफ प्लस गांव बना है? मिजोरम का बना है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि मिजोरम। हाल ही में अंडर 19 वर्ल्ड कप 2022 का खिताब किसने जीता है? तो अंडर 19 वर्ल्ड कप 2022 का खिताब जो है वो भारत के द्वारा जीता गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी यानी कि भारत। डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की घोषणा के अनुसार कितने अफ्रीकी देशों को M R N A, M R N A का मतलब होता है मैसेंजर राइबोन्यूक्लिक एसिड, तकनीक दी जाएगी। तो यह जो है वो कितने देश अफ्रीकी देशों को दिया जाएगा? छह अफ्रीकी देशों को दिया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट है कि किस राज्य में शयान मुद्रा मतलब लेटे हुए मुद्रा में भगवान बुद्ध की सबसे बड़ी मूर्ति 100 फीट का निर्माण किया जा रहा है? तो यह बिहार के गया जिले में बोध गया में किया जा रहा है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि बिहार। नेक्स्ट है कि बाफ्टा अवार्ड्स 2022 यहाँ पूछा है आपसे, 2022 में किसे सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला है? तो इस किसे सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला है 2022 में? The power of the dog को। लेकिन अब बाफ्टा अवार्ड 2023 भी मिल चुका है, तो आप 2023 का डाटा याद रखिएगा। इस 2023 में बाफ्टा अवार्ड जो था वो छिहत्तरवां संस्करण था और इसमें बेस्ट फिल्म का अवार्ड जो है वो मिला है all quiet on the western front. क्या नाम है फिल्म का? All quiet on the western front. उस फिल्म को बाफ्टा अवार्ड 2023 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जो है वो दिया गया है। आगे है पद्म भूषण सम्मान पाने वाले पहले पैरा एथलीट कौन बन गए हैं? तो उनका नाम है देवेंद्र झाझड़िया। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है कि बच्चों की पुस्तक the little book of joy किसने लिखी है? तो the little book of joy पुस्तक जो है वो किसके द्वारा लिखी गई है? डेसमंड टूटू और तेंजिन ग्यात्सो के द्वारा लिखी गई है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है कि किस संस्थान ने भारत में पानी की समस्याओं को हल करने के लिए एक्वा मैप नामक एक नया अंत विषय जल प्रबंधन और नीति केंद्र स्थापित किया है? तो यह जो है वो किस संस्थान के द्वारा किया गया है? आईआईटी मद्रास के द्वारा किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B, IIT Madras के द्वारा। किसे भारत की तेईसवीं नवीनतम महिला ग्रैंड मास्टर के रूप में घोषित किया गया है? तो यह किसको किया गया है? प्रियंका नुटक्की को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है कि भारत का कौन सा राज्य जो है वो बेहतर मृदा स्वास्थ्य के लिए कार्बन तटस्थ खेती शुरू करने वाला देश का पहला राज्य बनने के लिए तैयार है? तो यह जो है वो है केरल। तो इस क्वेश्चन का जो सहला, पहला आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि केरल। केरल जो है वो भारत का पहला मत्स्य पालन अटल इनोवेशन सेंटर भी यहाँ खुला है। अपनी इंटरनेट सेवा शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य भी केरल है और भारत का पहला पूर्ण रूप से ई शासित राज्य भी जो है वो केरल ही है। किस राज्य के जिंकिंग जरी या लिविंग रूट ब्रिज को यूनेस्को के विश्व विरासत स्थल की अस्थायी सूची में शामिल किया गया है? तो यह किस राज्य को शामिल किया गया है? यह किया गया है मेघालय को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि मेघालय। आगे है कि हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी ने स्विच ओपन बैडमिंटन चैंपियनशिप 2022 में महिला एकल का खिताब जीता है? तो किन्होंने जीता है? पीवी सिंधु ने जीता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है option number B, PV Sindhu. इसके आगे जो है वो मैथ्स के क्वेश्चन दिए गए हैं, इसको आप लोग जाकर टेलीग्राम से Pdf ले लीजिए, वहाँ इसका सॉल्यूशन और आंसर की भी जो है वो अटैच्ड है, तो आप लोग जाके वहाँ से इसका Pdf जो है वो प्राप्त कर सकते हैं।
यह वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। अभी तक आप लोग इस चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिलते रहें। साथ ही साथ मिशन bihar daroga 2023 के नाम से एक डेली बेस पे फ्री प्रैक्टिस सेट का आयोजन करवाया जा रहा है, जिसमें कि डेली आप लोगों को Pdf जो है वो आठ बजे प्रोवाइड करवाया जाएगा और फिर उसी ग्रुप में डिस्कशन जो है वो नौ बजे प्रोवाइड करवाया जाएगा। यह जो है वो पूरी तरह से निःशुल्क है और इससे जुड़ने के लिए आपको दिए गए number nine four seven two zero nine two eight zero nine पर bihar daroga लिखकर व्हाट्सअप करना है या फिर वीडियो के दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक से जाकर आप लोग वो WhatsApp group mission Bihar Daroga जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं। Thanks for watching.